Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम स्पोर्ट वाला कंप्लीट करंट अफेयर कवर करेंगे और स्पोर्ट्स से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं करंट में, चाहे UPPCS हो, वीडियो का री एग्जाम भी आने वाला है, तो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आई दृष्टि का हमने कंप्लीट जो है करंट अफेयर किया हुआ है, उसमें स्पोर्ट वाला सेक्शन रह गया था और आर्थिकी वाला जो सेक्शन है, आर्थिकी वाले को हमने एक अलग वीडियो में कवर किया हुआ है। तो सभी जितने भी वीडियो हैं लास्ट टाइम के लिए जो अंतिम हथियार के रूप में काम करेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है UPPCS सम्पूर्ण करके, वहाँ जाके आप सभी लास्ट के 20-30 वीडियो देख लीजिए। लास्ट में जितना समय अब UPPCS के एग्जाम के लिए बचा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वीडियोस होंगे, बहुत क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल सकते हैं। जितने भी हैंड रिटन नोट्स वगैरह या फिर जो भी टेस्ट हैं उसको ज्वाइन करने के लिए ये जो नंबर दिया है इस नंबर पर WhatsApp करके ग्रुप की डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का फिफ्थ एडिशन कंडक्ट किया गया 30 जनवरी से 11 फरवरी के बीच में। और कहाँ पे ये हुआ था खेलो इंडिया यूथ गेम्स पाँचवां वाला, तो ये मध्य प्रदेश में कंडक्ट किया गया और इसके, अ, जो ट्रैक साइकिलिंग थी वो नई दिल्ली में हुआ था। बाकी सारे गेम मध्य प्रदेश में हुए थे और ट्रैक साइकिलिंग जो है ये नई दिल्ली में हुआ था। इसका शुभंकर क्या था यानी मैस्कॉट क्या था, तो आशा। आशा क्या चीज़ है, तो एक मादा चीता है, मतलब एक फीमेल चीता है। और इसके अलावा मोगली, तो आशा और मोगली जो है इसके शुभंकर थे। गीत इसका क्या था, जो एक एंथम होता है, इसका मेन जो एक गाना था वो था हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। इस पांचवें खेलो इंडिया गेम में चार नए गेम जोड़े गए, जो कि कौन-कौन से हैं, तो तलवारबाजी जोड़ा गया, वाटर स्पोर्ट, स्पोर्ट्स कैनोइंग जोड़ा गया, कयाकिंग जोड़ा गया और स्लालोम। ये चार गेम इसमें जोड़े गए हैं। इसके अलावा राज्यों में पहले नंबर पर कौन सा राज्य रहा था, तो पहले नंबर पर पदक तालिका में महाराष्ट्र है, सेकंड पे हरियाणा है, थर्ड पे मध्य प्रदेश है। जहाँ पे ये गेम खेला गया वो तीसरे नंबर पर है। यूपी का स्थान चौदहवां है इसमें। नेक्स्ट बात करेंगे, खेलो इंडिया शीतकालीन गेम्स आयोजित किए गए, ये तीसरा एडिशन था इसका। आयोजन हुआ गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। इसका शुभंकर था हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ इसका शुभंकर था, जो स्नो लेपर्ड कहते हैं। पहले नंबर पर इसमें जम्मू कश्मीर ही रहा, सेकंड पे महाराष्ट्र रहा, थर्ड पे हिमाचल प्रदेश रहा। यूपी का नंबर इसमें उन्नीसवां था। पहले नंबर पर जहां पर गेम खेला गया जम्मू कश्मीर, वही पहले नंबर पर था, सेकंड पे महाराष्ट्र था। नेक्स्ट बात करेंगे फीफा विश्व कप 2022 जो हुआ, बाईसवां एडिशन अभी कंडक्ट किया गया 20 नवंबर से 18 दिसंबर 2022 के बीच में। स्थान था इसका कतर, कतर में गेम खेला गया, कतर की राजधानी है दोहा। इसके अलावा इसका शुभंकर क्या था फीफा विश्व कप का, तो लईब, इसका लईब ऐसे लिखा जाएगा, लईब इसका शुभंकर था, मैस्कॉट, यानी लईब का मतलब होता है सुपर स्किल्ड प्लेयर। इसका विजेता कौन रहा, तो अर्जेंटीना रहा, और किसको हराया उप विजेता कौन रहा, तो फ्रांस रहा। ये एकदम रटा होना चाहिए, बिल्कुल इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि, अ, कौन सा देश यहाँ पर उप, उप विजेता था, तो फ्रांस को हराया है अर्जेंटीना ने। नेक्स्ट बात करेंगे गोल्डन बॉल किसको मिला है, यानी सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन घोषित किया गया, तो अर्जेंटीना जो, अ, जीत वाली टीम थी जिसको कप मिला है फाइनली, तो उसी के प्लेयर लियोनेल मेसी जो है उनको गोल्डन बॉल से सम्मानित किया गया है और ये दो बार इनको गोल्डन बॉल प्राप्त हो चुका है।
गोल्डन बूट किसको मिला है? जिसने सर्वाधिक गोल किया होता है उसको गोल्डन बूट मिलता है। तो ये किलियन एम्बापे को मिला है, जो कि फ्रांस यानी जो उप विजेता टीम थी उसके प्लेयर किलियन एम्बापे को जो है गोल्डन बूट से सम्मानित किया गया है। गोल्डन ग्लव उसको मिलता है जो सर्वाधिक गोलकीपर, मतलब गोल जो सबसे ज़्यादा रोकता है, गोल कीपर को मिलता है। तो एमिलियानो मार्टिनेज को ये मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे फेयर प्ले वाली ट्रॉफी किसको मिली है, जिसने सबसे अच्छा खेला है, कौन सी टीम थी? तो ये थी इंग्लैंड टीम। मतलब मतलब साफ सफाई से खेला, कोई चीटिंग वगैरह नहीं की है, वो है इंग्लैंड। विजेता है अर्जेंटीना, उप विजेता है फ्रांस। नेक्स्ट यहाँ पे एक और पॉइंट देख लीजिए कि पांच फीफा विश्व कप में गोल करने वाले खिलाड़ी कौन से हैं, मतलब ये पांच फीफा गेम्स में खेल चुके हैं और गोल भी कर चुके हैं। तो ये हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो काफ़ी फेमस है, ये पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं। हालांकि पुर्तगाल की टीम जीती नहीं, जीती है अर्जेंटीना की टीम, लेकिन ये अच्छे प्लेयर हैं। नेक्स्ट बात करेंगे आठवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 आयोजित किया गया। तो ये मेलबर्न में आयोजित हुआ था, ऑस्ट्रेलिया में। मेलबर्न कहाँ पे, अगर ऑस्ट्रेलिया के किस तट पे अगर पूछा जाए तो ये ऑस्ट्रेलिया मान लीजिए, तो इस तट पर है, यहाँ पर मेलबर्न है। तो ये कई बार पूछ लिया जाता है क्योंकि चर्चा में रहता है कि ऑस्ट्रेलिया के किस तट पर है, तो ये पूर्वी तट पर है। और जितने भी कॉन्टिनेंट वाले मैप हैं वो ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपको मैप के माध्यम से वहाँ से मिल सकते हैं। जो UPPCS सम्पूर्ण वाली playlist है डिस्क्रिप्शन में, वहीं से जाके उसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर विजेता कौन रहा था ये टी ट्वेंटी विश्व कप का पुरुष वाले, तो विजेता था इंग्लैंड, दूसरी बारी विजेता बना है। और इसके कैप्टन कौन थे? जॉस बटलर। उप विजेता कौन सी टीम थी? तो पाकिस्तान की टीम उप विजेता थी, जीता है इंग्लैंड ने। और गेम कहाँ पे हुआ था? गेम हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट बात करेंगे player of the tournament tournament इसमें कौन रहा था? तो सैम कैमरन, जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। सर्वाधिक रन इसमें किसने बनाए थे? तो विराट कोहली ने। और सर्वाधिक चौके किसने लगाए थे? सूर्य कुमार यादव ने, जो स्काई वो तब से कहा जाने लगा, भारत के ही है। तो ये चौके सर्वाधिक सूर्य कुमार, सर्वाधिक रन विराट कोहली। और नौवां टी ट्वेंटी यानी 2024 वाला कहाँ खेला जाएगा? तो अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होगा। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रमंडल खेल 2022 के बारे में, तो इसका आयोजन बर्मिंघम में किया गया, ये यूनाइटेड किंगडम में है बर्मिंघम। इसका शुभंकर था पेरी। पेरी क्या होता है? तो बहुरंग बैल एक होता है, उसको पेरी कहा जाता है। पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में कौन कौन से गेम शामिल हुए? तो महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट शामिल हुआ, थ्री इंटू थ्री बास्केटबॉल शामिल हुआ, three into three wheel chair basketball शामिल हुआ, मिक्स्ड सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग इसमें शामिल हुआ। तो चार ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट भी इसमें शामिल किया गया है। और एक चीज़ यहाँ पे याद रखनी है कि राष्ट्रमंडल खेलों से अब निशानेबाजी यानी शूटिंग को हटा दिया गया है। और पदक तालिका की बात करें, हमेशा जो है निशानेबाजी में भारत आगे रहता था, लेकिन निशानेबाजी के हट जाने के बाद भी भारत जो है चौथे नंबर पर अभी भी बना हुआ है। पहले नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है, दूसरे नंबर पर इंग्लैंड है। टोटल पदक तालिका की बात की जा रही है, पहले पे ऑस्ट्रेलिया, दूसरे पे इंग्लैंड, तीसरे पे कनाडा और भारत का नंबर फोर्थ। सबसे सफल एथलीट जो इसमें माने जा रहे हैं राष्ट्रमंडल खेलों में वो हैं, उनका नाम है एम्मा मैकियाने, जो कि ऑस्ट्रेलिया से संबंधित व्यक्ति हैं। नेक्स्ट बात करें अभी लेडीज़ हैं या जेंट्स मुझे इतना पता नहीं है। एम्मा मैकियानी जो है ऑस्ट्रेलिया से संबंधित एथलीट हैं और सबसे सफल हैं ये राष्ट्रमंडल खेलों में। नेक्स्ट बात करें भारत की, भारत का इसमें क्या-क्या प्रदर्शन रहा, तो सबसे सफल खिला-, खिलाड़ी जो भारत के रहे उनका नाम है अचंता शरद कमल। ये टेबल टेनिस से संबंधित है। चार पदक इनको टोटल मिले हैं और उनमें से तीन स्वर्ण हैं। सबसे युवा खिलाड़ी भारत की तरफ से कौन थे, तो इनका नाम है अनहत सिंह, चौदह साल के हैं ये और स्क्वैश प्लेयर हैं ये। सबसे उम्र दराज खिलाड़ी जो है सुनील बहादुर हैं, पैंतालीस साल के हैं, लॉन बॉल से संबंधित हैं। भाविना पटेल को स्वर्ण मिला है, पैरा टेबल टेनिस से संबंधित है। अन्नू रानी को कांस्य मिला है, भाला फेंक से संबंधित है। इसके अलावा लॉन बॉल्स में जो हमारी टीम थी महिला वाली, उसको स्वर्ण पदक मिला है महिलाओं की टीम को, और जो पुरुष वाली टीम थी लॉन बॉल्स की उसको रजत पदक मिला है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वैसे राष्ट्रमंडल खेलों को हम पहले भी कवर कर चुके हैं, इससे पहले भी दृष्टि वाले ही वीडियो में देख चुके हैं, तो कंप्लीट वहाँ से भी देख सकते हैं आप। नेक्स्ट बात करेंगे, बल्कि इतनी चीज़ें ही इंपॉर्टेंट थी, इतना ज़रूर याद रखना है। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल की बात करें यहाँ पर, अभी जो हमने देखा था राष्ट्रमंडल खेलों को देखा, यूथ गेम्स को देखा, अभी छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल देख रहे हैं। इसका आयोजन जो है गुजरात में किया गया है। शुभंकर है इसका सावज, और जो सावज क्या है तो एक एशियाई शेर का निरूपण है ये। गान इसका मतलब एंथम कौन सा था इस खेल का, तो एक भारत श्रेष्ठ भारत। नए शामिल खेल इसमें कौन कौन से हैं, तो मलखम्ब है, योगासन है, सॉफ्ट बॉल है, सॉफ्ट टेबल टे, टेनिस गोल्फ है। इसके अलावा गोल्फ हो गया, सॉफ्ट टेनिस हो गया, सॉफ्ट बॉल हो गया, योगासन और मलखम्ब। पदक तालिका में नंबर वन पर सर्विसेज हैं, जो सेना की टुकड़ी यहाँ पर भाग लेती है, तो सेनाएं जो है पहले नंबर पर है सर्विसेज। सेकंड नंबर पर है महाराष्ट्र, अगर राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र पहले नंबर पर आ जाएगा। फिर थर्ड पे आएगा हरियाणा, उत्तर प्रदेश का नंबर है यहाँ पर आठवां, पहले नंबर पर सर्विसेज है छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल होगा वो गोवा में कंडक्ट किया जाएगा। एटीपी अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन रहे, नंबर वन खिलाड़ी का अवार्ड स्पेन के खिलाड़ी हैं ये कार्लोस अल्कराज को दिया गया एटीपी अवार्ड्स, और इनका देश जरूर याद रखिएगा, स्पेन से संबंधित हैं ये। नेक्स्ट बात करते हैं क्रिकेट की, तो क्रिकेट में महिला प्रीमियर लीग 2023 में टाइटल इसका क्या रहा था महिला प्रीमियर लीग का, डब्ल्यूपीएल अभी पहली बार हुआ है डब्ल्यूपीएल, तो इसका जो टाइटल रहा था शक्ति यानी शेरनी। टोटल इसमें पांच टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, एक तो हो गई दिल्ली कैपिटल्स, दूसरी गुजरात जायंट और Mumbai Indians, Royal Challengers Bengaluru और यूपी वॉरियर्स भी इसमें शामिल थी। तो पांच ही हैं, तो पांचों के यहाँ पर कैप्टन भी देख लीजिए। दिल्ली कैपिटल्स की मेग लैनिंग है और गुजरात की जो स्नेहा राणा थी, मुंबई इंडियंस की हरमनप्रीत कौर, यही विनर वाली टीम है ये। फिर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की स्मृति मंधाना थी और यूपी वॉरियर्स की दीप्ति शर्मा थी। यहाँ पर विजेता टीम रही थी मुंबई इंडियंस और उप विजेता यहाँ पर मेग लैनिंग की टीम थी दिल्ली कैपिटल्स। ऑरेंज कैप किसको मिला था, तो मेग लैनिंग को मिला था, जो उप विजेता टीम थी उसकी कैप्टन को। नेक्स्ट बात करेंगे टेनिस प्रतियोगिता की, तो मियामी ओपन किसने जीता है, तो रूस के खिलाड़ी हैं डेनियल मेदवेदेव, इन्होंने जो है मियामी ओपन 2023 जीता है।
नेक्स्ट है यहाँ पर इंडियन वेल्स मास्टर्स का खिताब किसने जीत, जीता है? तो कार्लोस अल्कराज ने जीता है, ये स्पेन के जो भी हमने देखा था। दुबई टेनिस किसने जीता है? तो डेनियल मेदवेदेव। कतर ओपन भी डेनियल मेदवेदेव। तो मियामी, दुबई और कतर तीनों डेनियल मेदवेदेव। उसके बाद टाटा महाराष्ट्र ओपन ये टालोन ग्रिस्पुट ने जीता है। तो इनका ये डेनियल मेदवेदेव का कंट्री इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर याद रखिएगा। काफ़ी यहाँ पर खिताब इन्होंने जीते हैं टेनिस में। नेक्स्ट बात करेंगे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2023 की क्रिकेट की ट्रॉफी है। ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ही होती है। इसमें टेस्ट मैच होता है और इसी के तहत मतलब ऑस्ट्रेलिया की टीम भारत आई थी और वनडे मैच भी हुआ था, टेस्ट मैच भी हुआ था। तो जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी थी उसमें टेस्ट मैच होता है, तो इसमें विजेता रहा था भारत। जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का विजेता रहा था, मतलब टेस्ट मैच का विजेता भारत रहा था। और जो वनडे सीरीज इनकी हुई थी उसमें विजेता था ऑस्ट्रेलिया। तो ये दोनों याद रखना है अलग अलग। नेक्स्ट बात करेंगे ईरानी कप की, और इसका ईरानी कप का आयोजन कहाँ पे हुआ? ये भी क्रिकेट की ट्रॉफी है, ग्वालियर में आयोजन हुआ। विजेता है शेष भारत, मतलब जो रेस्ट ऑफ इंडिया एक टीम होती है उसका जो वो ही विजेता है ईरानी कप का। और उप विजेता कौन है? तो मध्य प्रदेश इसका उप विजेता है, जहाँ पर ये गेम हुआ था, ग्वालियर मध्य प्रदेश में ही है, तो वो उप विजेता है। प्लेयर ऑफ द मैच इसके कौन रहते हैं? तो यशस्वी जायसवाल। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 ये दक्षिण अफ्रीका में कंडक्ट किया गया था। महिलाओं का है टी ट्वेंटी विश्व कप ये। विजेता रहा था यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और उप विजेता जहाँ पर ये गेम हुआ था दक्षिण अफ्रीका। विजेता ऑस्ट्रेलिया और उप विजेता दक्षिण Africa. Player of the series इसमें रही थी एस्ले गार्डनर जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। Player of the final match रही थी बेथ मूनी, काफ़ी फेमस हुई थी बेथ मूनी ऑस्ट्रेलिया के। दोनों प्लेयर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के हैं, प्लेयर ऑफ द सीरीज भी, player of the final match भी। 2024 में गेम कहाँ पर होगा टी ट्वेंटी महिला विश्व कप? तो ये बांग्लादेश में होगा। नेक्स्ट बात करेंगे रणजी ट्रॉफी 2023 की, तो इसका विजेता रहा था सौराष्ट्र, सेकंड टाइम में विजेता रहा था। उप विजेता है यहाँ पर बंगाल। इसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे थे अर्पित बसावड़ा जो कि सौराष्ट्र की टीम के थे। प्लेयर ऑफ द मैच रहे थे लास्ट वाले जयदेव उनादकट, ये सौराष्ट्र टीम के थे। दोनों यहाँ पर सौराष्ट्र की टीम के थे जो विजेता टीम थी। नेक्स्ट बात करेंगे श्रीलंका भारत का मैच हुआ था, भारत में ही श्रीलंका की टीम आई थी, तो इसमें भारत विजेता रहा था और ये सबसे बड़ी इनकी जीत थी, 317 रन से ये जीत हुई थी भारत की। नेक्स्ट बात करेंगे न्यूजीलैंड का भारत दौरा हुआ था, इसमें विजेता टीम रही थी भारत। न्यूजीलैंड में भी भारत जीता, मतलब न्यूजीलैंड का जब भारत दौरा हुआ था तब भी भारत जीता था और श्रीलंका की टीम भारत आई थी तो भी भारत ही जीता था। और ये टी ट्वेंटी मैच था, टी ट्वेंटी में वन सिक्सटी रन से भारत जीता था, जो इसकी सबसे बड़ी जीत थी। नेक्स्ट बात करेंगे इसी एक दिवसीय में, इसी न्यूजीलैंड खेल के दौरान ही एक दिवसीय में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बन गए थे शुभमन गिल। इसके अलावा शुभमन गिल के पास एक और रिकॉर्ड है, सबसे तेजी से ओडीआई मैच में 1000 रन इन्होंने बना लिया है शुभमन गिल ने। टी ट्वेंटी में एक ही पारी में सर्वाधिक स्कोर इनका हो गया है शुभमन गिल का। तो शुभमन गिल इसी न्यूजीलैंड दौरे के दौरान काफ़ी फेमस हुए थे। नेक्स्ट बात करेंगे आईसीसी अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप दक्षिण अफ्रीका में खेला गया था।
विजेता इसका रहा था भारत और उप विजेता कौन रहा था? इंग्लैंड। अंडर 19 वाला विश्व कप है, याद रखिएगा। इसका विजेता कौन रहा था? भारत और उप विजेता इंग्लैंड रहा था। और वैसे नॉर्मल वाला जो महिला विश्व कप हुआ था उसमें विजेता कौन रहा था? तो ऑस्ट्रेलिया रहा था और जो उप विजेता टीम थी वो दक्षिण अफ्रीका थी। नेक्स्ट है यहाँ पर आईसीसी पुरस्कार जो मिलता है, तो 2023 में जो ये पुरस्कार मिला है, आईसीसी सर्वश्रेष्ठ प्लेयर का पुरुषों में जो पुरस्कार मिलता है उसका ट्रॉफी का नाम है सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी। ये मिला है बाबर आजम को, पाकिस्तान के खिलाड़ी। सर्वश्रेष्ठ महिला का खिताब मिला है नताली साइवर को, जो कि इंग्लैंड की प्लेयर हैं। सर्वश्रेष्ठ T twenty man of the player किसको मिला है? तो ये सूर्य कुमार यादव को मिला है। सर्वश्रेष्ठ टेस्ट प्लेयर कौन बने हैं? तो बेन स्टोक्स इंग्लैंड के खिलाड़ी। सर्वश्रेष्ठ ओडीआई प्लेयर कौन है? तो बाबर आजम ही, जिनको ये गार सोबर्स, गार, गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी मिली है। इमर्जिंग वुमेन प्लेयर कौन बनी? तो रेणुका सिंह इंडिया की। और इमर्जिंग मैन प्लेयर कौन है? तो मार्को जेंसन, जो कि इंग्लैंड के हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर आईसीसी जो प्लेयर ऑफ द मंथ यहाँ पे देख लेते हैं, तो जनवरी से अभी तक का, तो जनवरी के शुभमन गिल थे, फरवरी के हैरी ब्रुक थे इंग्लैंड के ये, मतलब शुभमन गिल इंडिया के, हैरी ब्रुक इंग्लैंड के फरवरी में, और मार्च में शाकिब अल हसन बांग्लादेश के खिलाड़ी, जो कि ICC player of the month बने थे। तो इतना ही मार्च तक याद रखना है यहाँ पर। महिलाओं की बात करें तो जनवरी में ग्रेस स्क्रीवेंस जो कि इंग्लैंड की हैं, एस्ले गार्डनर ऑस्ट्रेलिया की फरवरी में, और यहाँ पर हेनरिएट एसीमवे जो कि रवांडा की हैं मार्च में। यहाँ पर एस्ले गार्डनर का नाम इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे काबी सी ए बी आई जो दृष्टिहीन वालों का जो ब्लाइंड वाले गेम्स होते हैं, टी ट्वेंटी का विश्व कप हुआ अभी क्रिकेट का, और इसमें विजेता टीम कौन सी रही थी? तो इंडिया की, और उप विजेता बांग्लादेश। विजय हजारे ट्रॉफी में विजेता टीम सौराष्ट्र और उप विजेता टीम महाराष्ट्र, सौराष्ट्र और महाराष्ट्र। नेक्स्ट है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, विजेता इसकी मुंबई टीम रही थी, उप विजेता हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है महिला T twenty Asia cup, Asia cup में विजेता भारत रहा था और उप विजेता इंग्लैंड। एशिया कप का विजेता है भारत, महिलाओं की टीम है ये, महिलाओं वाले में, और उप विजेता है श्रीलंका। बधिर वाले मतलब जो कान से जिनको कम सुनाई देता है तो उनको बधिर बोलते हैं, तो बधिर वाले में आईसीसी टी ट्वेंटी ट्रॉफी में विजेता रहा था भारत और उप विजेता दक्षिण अफ्रीका। तो बधिर वाले में भी इंडिया विजेता था और यहाँ पर हमने ब्लाइंड वाला भी देखा था, इसमें भी इंडिया ही विजेता था। ब्लाइंड वाले में जो इंडिया विजेता था और उप विजेता था बांग्लादेश, और यहाँ पर जो बधिर वाला है इसमें भारत विजेता है और उप विजेता है दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट बात करेंगे ईरानी कप की, तो इसमें शेष भारत यानी रेस्ट ऑफ इंडिया जीता था और उप विजेता सौराष्ट्र रहा। दिलीप ट्रॉफी 59 नंबर की हुई, ये भी क्रिकेट की ट्रॉफी है, तो इसमें विजेता रहा था पश्चिमी क्षेत्र यानी वेस्ट एरिया और उप विजेता रहा था दक्षिणी क्षेत्र। सबसे ज़्यादा जो ट्रॉफी वगैरह ये सब पूछा जाता है तो फुटबॉल का ज़्यादा पूछा जाता है या फिर ये क्रिकेट वाला और टेनिस वाला। नेक्स्ट बात करेंगे एशिया कप की, तो एशिया कप 2022 का विजेता रहा था श्रीलंका और उप विजेता रहा था पाकिस्तान।
और अभी हमने महिलाओं वाला एशिया कप जो जीता देखा था तो इसमें विजेता भारत रहा था, उप विजेता रहा था श्रीलंका। नेक्स्ट बात करते हैं हॉकी की, तो एफआईएच पुरुष इंडोर विश्व कप दक्षिण अफ्रीका में इसका आयोजन किया गया। विजेता रहा था ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया और उप विजेता रहा था नीदरलैंड। पुरुष इंडोर विश्व कप में विजेता कौन रहा था? ऑस्ट्रिया, याद रखना ये इंडोर वाले में ऑस्ट्रिया विजेता। फिर महिला इंडोर विश्व कप में विजेता था नीदरलैंड, महिला वाले में नीदरलैंड विजेता और पुरुष वाले में ऑस्ट्रिया विजेता। और यही उल्टा हो गया है, देखिए पुरुषों वाले में उप विजेता हो गया नीदरलैंड और महिलाओं वाले में उप विजेता हो गया ऑस्ट्रिया। नेक्स्ट बात करेंगे थर्टी थर्टीन नंबर की सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप, इसका आयोजन आंध्र प्रदेश में किया गया और इसमें विजेता कौन रहा? तो विजेता मध्य प्रदेश है, उप विजेता है महाराष्ट्र। सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जो हुई है हॉकी की चैंपियनशिप है, विजेता है इसका मध्य प्रदेश। एफआईएच हॉकी पुरुष विश्व कप, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पुरुष विश्व कप जो हुआ उड़ीसा में इसका आयोजन किया गया अलग अलग स्टेडियम्स में। फाइनल इसका कलिंग स्टेडियम में खेला गया था उड़ीसा में ही। विजेता इसका रहा था जर्मनी और उप विजेता इसका रहा बेल्जियम। और भारत का नंबर इसमें कौन सा था? तो भारत का नंबर था नाइन्थ। और भारतीय टीम की कैप्टन के कैप्टन यहाँ पर कौन थे? पुरुष टीम थी ये, तो हरमनप्रीत सिंह इसके कैप्टन थे। नेक्स्ट बात करेंगे, अब यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे क्योंकि थोड़ा थोड़ा ही लिखा था सब जगह पे, तो इसको अलग से लिखने का कोई मतलब नहीं। फुटबॉल के यहाँ पर देख लेते हैं। त्रिपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट, इसका आयोजन जो है इम्फाल मणिपुर में किया गया और इसका विजेता कौन रहा? तो विजेता रहा भारत। त्रिपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का विजेता भारत और उप विजेता रहा किर्गिस्तान। इसमें कौन कौन सी टीम ने पार्टिसिपेट किया था? तो भारत, किर्गिस्तान और म्यांमार ने, तो यही दोनों विजेता और उप विजेता थे। नेक्स्ट बात करेंगे इंडियन सुपर लीग, इसका जो आयोजन है, इसका ये नाइन्थ संस्करण अभी आयोजित किया गया है और विजेता कौन रहा? तो एटी के मोहन बागान वाली टीम जो है ये विजेता रही थी। मोहन बागान जो क्लब है ये पश्चिम बंगाल वाला क्लब है। उप विजेता रहा था यहाँ पर बंगलुरु, बंगलुरु जो क्लब है वो रहा था उप विजेता। तो मोहन बागान टीम विजेता और बेंगलुरु एफसी उप विजेता। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट है यहाँ पर, यहाँ पर व्यक्तिगत पुरस्कार वगैरह ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। आई लीग की बात करें तो आई लीग में विजेता कौन रहा है? तो राउंड राउंड ग्लास पंजाब एफसी जो है इसका विजेता रहा है। व्यक्तिगत पुरस्कारों में जो हीरो ऑफ द लीग का पुरस्कार लुका मात्सन को मिला। ये वाला लीग इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बस इतना याद रखिए आई लीग में पंजाब एफसी जीता है। नेक्स्ट बात करेंगे संतोष ट्रॉफी की, तो संतोष ट्रॉफी इसका आयोजक कौन रहा? तो भारत और सऊदी अरब में इसका आयोजन किया गया और इसमें जो है ये सेवेंटी सिक्स इसका संस्करण था संतोष ट्रॉफी का, फुटबॉल की ट्रॉफी। विजेता रहा था यहाँ पर कर्नाटक। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे है विजेता इसका रहा था कर्नाटक और उप विजेता रहा था मेघालय। कर्नाटक विजेता, उप विजेता मेघालय, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा ये। नेक्स्ट है यहाँ पर इसमें व्यक्तिगत पुरस्कार भी देख लीजिए। चैंपियनशिप का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन रहा? तो रॉबिन यादव जो कि विजेता टीम के ही थे कर्नाटक के, और सर्वाधिक गोल नरोहरि श्रेष्ठ ने किया था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी रॉबिन यादव कर्नाटक के।
नेक्स्ट है the best FIFA football award 2022 के लिए जो जिसको जिसको दिया गया उसके नाम की घोषणा कहाँ पे की गई? तो घोषणा पेरिस फ्रांस में की गई है फरवरी 2023 में। और इसमें दो ही पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष प्लेयर कौन रहा था? तो ये थे लियोनल लियोनल मेसी जो कि अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं। और सर्वश्रेष्ठ महिला कौन खिलाड़ी रही थी? तो एलेक्सिया पुटेलास, ये स्पेन की हैं। इनका दोनों का कंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। एलेक्सिया पुटेलास स्पेन की व्यक्ति हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर, और बाकी चीज़ें इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फीफा क्लब विश्व कप 2023 इसका आयोजन मोरक्को में किया गया था और ये चीज़ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। विजेता कौन रहा था फीफा क्लब विश्व कप में? तो रियल मैड्रिड रहा था। रियल मैड्रिड जो है स्पेन का क्लब है। इसके अलावा उप विजेता रहा था इसमें सऊदी अरब का क्लब जिसका नाम है अल हिलाल। तो रियल मैड्रिड इसमें विजेता रहा था। अफ्रीकी नेशंस चैंपियनशिप का विजेता सेनेगल रहा था और उप विजेता अल्जीरिया। सेनेगल इसका विजेता रहा था, अफ्रीका की जो फुटबॉल टीम है। नेक्स्ट बात करेंगे A I A I F F, इसका विजेता कौन रहा था? तो केरल रहा था। इसका आयोजन सूरत में किया गया था। ए आई I F राष्ट्रीय बीच सॉकर चैंपियनशिप, विजेता रहा था केरल, उप विजेता यहाँ पर रहा था पंजाब। आयोजन किया गया सूरत में, विजेता रहा केरल, उप विजेता रहा पंजाब। फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप, फीफा का अंडर सेवनटीन यहाँ पर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। इसका आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? तो भारत के तीन शहरों में किया गया है, नवी मुंबई महाराष्ट्र का, भुवनेश्वर उड़ीसा का और मडगांव गोवा का। इसमें मतलब अक्टूबर 2022 में इसका आयोजन किया गया था फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का। अब इसमें विजेता वगैरह देख लेते हैं। तो इसमें विजेता रहा था स्पेन। यहाँ पर देखिए ऊपर विजेता रहा था स्पेन। पहली बार भारत ने यहाँ पर भाग लिया था, भारत मोरक्को और यहाँ पर जो तंजानिया, इसने पहली बार भाग लिया था। भारत मोरक्को और तंजानिया ने पहली बार भाग लिया। विजेता रहा स्पेन, उप विजेता रहा कोलंबिया। तीसरे नंबर पर इसमें नाइजीरिया रहा था। गोल्डन बॉल इसमें मिली थी विक्की लोपेज जो कि स्पेन की है। गोल्डन बूट लोरिन बेंडर को मिला था जर्मनी की। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट गोल्डन बॉल वाला, इनका नाम काफ़ी फेमस हुआ था विक्की लोपेज, ये स्पेन से संबंधित है, इनको गोल्डन बॉल मिला था। फिर यहाँ पर एक चीज़ और याद रखिएगा, फीफा फेयर प्ले का अवार्ड किसमें किसको मिला था यहाँ पर? तो ये जापान की जापान की टीम को मिला था फेयर प्ले का अवार्ड। नेक्स्ट बात करेंगे सैफ अंडर सेवनटीन चैंपियनशिप की बात करें तो ये अंडर सेवनटीन वाली है, याद रखिएगा, ये फुटबॉल की चैंपियनशिप है। विजेता रहा था भारत और विजेता नेपाल। इसका आयोजन श्रीलंका में किया गया था, कोलंबो श्रीलंका में। अक्सर इसका विजेता भारत ही रहता है और विजेता नेपाल ही रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे एक सौ इकतीसवां डूरंड कप, इसका आयोजन कोलकाता, गुवाहाटी और इम्फाल में किया गया था। और इसका जो विजेता रहा था वो बेंगलुरु एफसी, बेंगलुरु का क्लब जो था वो इसका विजेता रहा था और उपविजेता मुंबई सिटी। डूरंड कप का विजेता बेंगलुरु एफसी रहा था। और यहाँ बेंगलुरु एफसी के कप्तान जो है सुनील छेत्री, जो सबसे फेमस, सबसे अच्छे इंडियन प्लेयर हैं फुटबॉल के। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर, अब इसको देखना है यहाँ पर सैफ का अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप, इसका आयोजन भुवनेश्वर उड़ीसा में किया गया। विजेता इसका भारत था, उप विजेता था बांग्लादेश। सैफ अंडर ट्वेंटी में विजेता भारत और उप विजेता बांग्लादेश।
यूएफा महिला यूरो कप ये किसने जीता? तो इंग्लैंड ने जीता है और विजेता रहा जर्मनी। यूएफा का विजेता सिर्फ याद रखिए इंग्लैंड रहा और कोपा का विजेता ब्राज़ील रहा। कोपा का विजेता ब्राज़ील और यूएफा का विजेता इंग्लैंड रहा। ये महिलाओं का कप है। नेक्स्ट बात करेंगे बैडमिंटन की, तो मैड्रिड स्पेन मास्टर ये किसने जीता है? तो विजेता इसके रहते हैं बैडमिंटन में Kenta Nishimoto. Kenta Nishimoto Madrid Spain Madrid Spain Masters में इनका, इनको विजेता घोषित किया गया, जापान के हैं ये। उप विजेता कांटा सुनियामा थे, ये भी जापान के ही हैं। महिलाओं में ग्रिगोरिया मारिस्का तुंजुंग ये इंडोनेशिया की हैं, ये विजेता रही। उप विजेता यहाँ पर याद रखना है पीवी सिंधु रही थी। मैड्रिड स्पेन मास्टर्स में महिलाओं में उप विजेता कौन रहा है? तो पीवी सिंधु इंडिया की। इनको किसने हराया था? तो ये इंडोनेशिया की प्लेयर ग्रिगोरिया मारिस्का तुंजुंग ने। नेक्स्ट बात करेंगे B B W F Swiss Open ये किसने जीता? इसके विजेता यहाँ पर ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आयोजन इसका स्विट्जरलैंड में किया गया। विजेता इसके इंडियन थे सात्विक साईराज रेड्डी और चिराग शेट्टी। सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी इसके विजेता थे। और इन, इन उप विजेता के कौन थे जिसको इन लोगों ने हराया है? तो इनका नाम है रेन जियांगयू और टैंग यांग, दोनों चाइना के थे। तो इंडियंस ने चाइना चाइनीज़ को हराया यहाँ पर B W F Swiss Open में। नेक्स्ट बात करते हैं All India Open badminton championship 2023 की बात करें तो आयोजन कहाँ पे हुआ? बर्मिंघम यूके में। पुरुष एकल के जो विजेता थे ली शिफेंग थे चाइना के, बस इतना याद रखना है। और महिलाओं में आन से यंग रही थी दक्षिण कोरिया की। नेक्स्ट है यहाँ पर चौरासवीं सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप, इतना कि पुणे में इसका आयोजन हुआ था। और पुरुष एकल के विजेता कौन रहे हैं? तो मिथुन मंजूनाथ रहे हैं। चौरासीवीं जो सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप रही थी इसके विजेता मिथुन मंजूनाथ। नेक्स्ट है आ, महिलाओं वाली बा, बात करें तो महिलाओं में अनुपमा उपाध्याय थी। इंडोनेशिया मास्टर्स के विजेता कौन थे? तो इसका आयोजन जकार्ता इंडोनेशिया में किया गया। विजेता थे जोनाथन क्रिस्टी, इंडोनेशिया के ही। नेक्स्ट बात करेंगे महिलाओं में विजेता कौन रही? तो एन से योंग रही दक्षिण कोरिया की। और उप विजेता कौन रही? कैरोलिना मारिन जो कि स्पेन की हैं। नेक्स्ट बात करेंगे इंडियन ओपन की, तो इसकी विजेता कुनला कुनलावुत विदित विदित शरण इसके विजेता रहे थे और उप विजेता थे विक्टर एक्सेल्सन। और आ, महिलाओं में बात करें तो एन से योंग जो है विजेता रही थी, उप विजेता इसमें भी अकाने यामागुची। नेक्स्ट बात करेंगे बैडमिंटन एशिया मिश्रित टीम चैंपियनशिप के विजेता कौन रहे? चाइना टीम इसकी विजेता रही और उप विजेता थी दक्षिण कोरिया। बैडमिंटन एशिया मिश्रित टीम चैंपियनशिप की विजेता चाइना। मलेशिया ओपन के विजेता कौन रहे? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला ओपन, तो मलेशिया ओपन काफ़ी पूछा जाता है। विक्टर एक्स एक्सेल्सन जो है इसके विजेता रहे, डेनमार्क के खिलाड़ी हैं विक्टर एक्सेल्सन। और इसके इसमें उप विजेता जो है कोडाई नराओका रहे, जापान के ही, जापान के हैं ये कोडाई नराओका। महिलाओं की बात करें तो इसकी विजेता अकाने यामागुची जापान की और उप विजेता एन से योंग दक्षिण कोरिया की।
नेक्स्ट बात करेंगे B W F tour world tour finals के विजेता कौन रहे? तो विक्टर एक्सेल्सन डेनमार्क के रहे और महिलाओं में अकाने यामागुची। नेक्स्ट बात करेंगे पेरू पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल, ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आयोजन इसका लीमा में किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप, इसका आयोजन टोक्यो में किया गया था। अगला है यहाँ पर, इसमें ये वाला देख लीजिए, इसमें जो भारतीय भी हैं, भारतीय पदक विजेता कौन है B W F para badminton championship में प्रमोद भगत हैं और मनीषा रामदास। तो इनके बारे में ये चीज़ पूछा जा सकता है कि ये दोनों जो प्रमोद भगत और मनीषा रामदास है किस खेल से संबंधित हैं? ये पैरा बैडमिंटन से संबंधित हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यूनेक्स फ्रेंच ओपन में, तो इसके विजेता विक्टर एक्सेल्सन ही रहे हैं। काफ़ी फेमस नाम है ये बैडमिंटन के क्षेत्र में विक्टर विक्टर एक्सेल्सन, जो कि डेनमार्क के हैं। महिलाओं में ही विंग जियोंग जियाओ रही हैं चाइना की। नेक्स्ट यहाँ पर पुरुषों की बात करें, योनेक्स फ्रेंच ओपन में पुरुष युगल कौन जीता है? तो इंडियंस जीते हैं सात्विक साईराज रेड्डी और चिराग शेट्टी। नेक्स्ट है बी डब्ल्यू एफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप में जो आयोजन हुआ इसका स्पेन में, इसमें पुरुष एकल के काओ क्वान लिन और महिलाओं में तमाओको जियावाकी, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट होगा वही देखेंगे सिर्फ। सिंगापुर ओपन, इसका विजेता कौन रहा था? तो एंथनी सिनिसुका गिंटिन, और महिलाओं में पीवी सिंधु भारतीय थी, ये विजेता रही थी सिंगापुर ओपन की। महिलाओं में सिंगापुर ओपन की विजेता, ये काफ़ी पुराना हो गया, ये जुलाई में हुआ था 2022 में, लेकिन इसकी विजेता थी पीवी सिंधु। अब थॉमस कप और उबेर कप की बात करें तो थॉमस जो है पुरुषों का कप होता है बैडमिंटन का, उबेर महिलाओं का होता है। थॉमस कप में भारतीय विजेता, भारत की टीम विजेता थी, और यहाँ पर देखें अगर उबेर कप की तो दक्षिण कोरिया की टीम विजेता रही थी। उबेर कप में मतलब महिलाओं वाले कप में दक्षिण कोरिया विजेता और पुरुषों वाले में इंडिया की टीम विजेता थी और उप विजेता थी इंडोनेशिया की टीम। जो प्रमुख यहाँ पर बैडमिंटन खिलाड़ी देख लीजिए फाइनल मैच में थे ये, तो लक्ष्य सेन थे किदाम्बी श्रीकांत, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रेड्डी और M R Arjun, Dhruv Kapila, H S Prannoy, ये इन लोग के नाम जो है बैडमिंटन से संबंधित हैं। अब टेबल टेनिस की बात करते हैं तो चौरासी सीनियर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप, इसका आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया। विजेता थे इसके साथियान गड़ाना शेखरन, इसके विजेता थे। महिलाओं की बात करें श्रीजा अकुला इसकी विजेता थी। अब इतना ही इंपॉर्टेंट है, मतलब एकल एकल वाला देख लीजिए बस। नेक्स्ट है यहाँ पर I T T U A T T U Asian cup, इसके विजेता कौन रहे? तोमोकाजू हरिमोटा जापान के। अभी ये इसमें महिला कोई है नहीं, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। भारत की मनिका बत्रा ने हिना हयाता को हराकर महिला एकल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता था। मनिका बत्रा ने कांस्य पदक पदक जीता था, तो ये किससे संबंधित है? टेनिस से। इसके अलावा आईटीटी वर्ल्ड टीम चैंपियनशिप का पुरस्कार जो है ये आयोजन जो है इसका किया गया था चाइना में, और जीता किसने था? तो जीता इसमें था पुरुषों की टीम में चाइना ने ही जीता था, और विजेता जर्मनी रहा था। महिलाओं की टीम में चाइना ही विजेता था।
अब बास्केटबॉल की बात करें तो ये बहत्तरवीं राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन राजस्थान में किया गया उदयपुर में, और इसमें विजेता रहा था पंजाब, उप विजेता रहा था तमिलनाडु। और महिलाओं की बात करें तो विजेता रहा था भारतीय रेलवे और उप विजेता केरल। पंजाब जो है पुरुषों में विजेता रहा था राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप में। फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप, इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया था और इसका विजेता अमेरिका रहा था, उप विजेता रहा था चाइना। वॉलीबॉल की बात करें तो इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप पुरुष और महिला की आयोजित की गई गुवाहाटी असम में, और इसमें विजेता कौन रहा पुरुषों में तो राजस्थान रहा, उप विजेता सर्विसेज। महिलाओं की बात करें तो महिला चैंपियनशिप में विजेता केरल, उप विजेता रेलवे। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, अब जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है बस उतना ही देखेंगे। नॉइजल अंतर्राष्ट्रीय ओपन शतरंज टूर्नामेंट, इसका आयोजन फ्रांस में किया गया, विजेता पी इनियन थे भारत के और उप विजेता एन आर विघ्नेश थे, ये भी भारत से संबंधित हैं। नेक्स्ट बात करेंगे डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स, इसमें जो है लॉन एरोनियस जो है आर्मेनिया के, ये विजेता रहे और डी गुकेश जो है उप विजेता थे। अगला है टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट, इसमें जो विजेता रहे थे अनीस गिरी, उप विजेता नादिर बेल अब्दुल सत्तारो जो कि उज्बेकिस्तान के हैं। फिर उनसठवीं यहाँ पर सीनियर शतरंज चैंपियनशिप हुई राष्ट्रीय, इसमें विजेता कौन रहे, ये इंपॉर्टेंट है, कार्तिक वेंकटराज इसमें जो है विजेता रहे थे, उप विजेता अभिजीत गुप्ता। फिर फिडे की विश्व रैपिड और ब्लिट्स चैंपियनशिप, इसमें विजेता मैग्नस कार्लसन और जो कि नॉर्वे के हैं, इनका देश इंपॉर्टेंट है, मैग्नस कार्लसन काफ़ी फेमस है शतरंज में, नॉर्वे से संबंधित है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे अगला जो है इम्पोर्टेंट वाला, वो है फिडे विश्व कप चैंपियनशिप 2022, इसमें विजेता रहा था चाइना, उप विजेता रहा था उज्बेकिस्तान। राष्ट्रमंडल शतरंज चैंपियनशिप में विजेता कौन रहा था तो पी श्याम निखिल भारत के हैं और उप विजेता मित्राब गुहा भारत के ही है। नेक्स्ट है एशियाई महाद्वीपीय शतरंज चैंपियनशिप, इसके विजेता आर प्रज्ञानंद जो कि भारत के हैं और उप विजेता हर्ष भारत कोटी जो कि भारत के हैं, और महिलाओं में पीवी नदिंदा रही थी इसकी विजेता। नेक्स्ट बात करेंगे दुबई ओपन की, तो इसके विजेता रहे थे अरविंद चिदम्बरम भारत के। चौवालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड, इसका आयोजन चेन्नई में किया गया था, चेन्नई के मामल्लपुरम तमिलनाडु में किया गया था। तो इसका जो शुभंकर था थम्बी, ये इंपॉर्टेंट है, थम्बी इसका शुभंकर था जो फिडे का चौवालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड हुआ था। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर, इसमें जो है स्वर्ण पदक किसको मिला था तो ओपन वर्ग में, तो ये उज्बेकिस्तान को मिला था, रजत अर्मेनिया को और कांस्य पदक भारत बी टीम को। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, जितना चीज़ें अब इंपॉर्टेंट है बस उतना ही देखना है इसमें। नॉर्वे चेस ओपन हुआ था, नॉर्वे चेस ओपन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर 2022 का, तो ये नॉर्वे में संपन्न हुआ था, विजेता थे इसके आर प्रज्ञानंदा भारत के। अब फार्मूला वन इंपॉर्टेंट है, इसकी जो चैंपियनशिप जो लास्ट वाली कंडक्ट हुई थी अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन किया गया था लास्ट वाला, और फाइनल जो प्रतियोगिता थी इसमें विजेता मैक्स मैक्स वर्स्टापन जो कि नीदरलैंड के, ये इंपॉर्टेंट है। कौन सी गाड़ी चलाते हैं तो रेडबुल रेसिंग होंडा ये चलाते हैं। उप विजेता इसके रहे थे चार्ल्स लेक्लर्क जो इसके मोनाको के हैं ये विजेता, और ये वर्स्टापन का ये दूसरा फार्मूला वन खिताब है।
नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कुछ और ग्रैंड प्रिक्स हैं। तो ऑस्ट्रेलिया वाली जो है मैक्स वर्स्टापन ने जीती थी, ऑस्ट्रेलिया वाली भी, और सऊदी अरब वाली जो है सर्जियो पेरेज़ ने जीती थी, ये मैक्सिको के हैं। बहरीन वाली भी मैक्स वर्स्टापन ने जीती थी, नीदरलैंड के हैं। और ये तीनों खिलाड़ी जो है रेडबुल ही चलाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे एथलेटिक्स की। तो एथलेटिक्स में सोलहवीं एशियाई क्रॉस एंट्री चैंपियनशिप इसका आयोजन नेपाल में किया गया था और इसमें जो है भारतीय दल की टीम ने तीन स्वर्ण और एक कांस्य पदक जीता था, मतलब विजेता बनी थी भारतीय टीम। और दसवीं जो राष्ट्रीय ओपन पैदल चाल है इसमें विजेता रहे थे राम बाबू, ये पैदल चाल वाली इंपॉर्टेंट है, ये राम बाबू उत्तर प्रदेश से संबंधित है। और महिलाओं वाली में मंजू रानी पंजाब की जीती थी। और ये राष्ट्रीय खेल हम पहले भी दृष्टि वाली ही उसमें कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो चीज़ इंपॉर्टेंट है सिर्फ उतना आप देखना है। कबड्डी की बात करें, कबड्डी में जो है प्रो कबड्डी लीग जो हुई ये नाइन्थ सीजन अभी हुआ था और दिसंबर 2022 में ये सीजन हुआ था। और इस बार जो है जयपुर पिंक पैंथर्स जीती थी जो कि अभिषेक बच्चन वाली टीम है, दूसरा ये इसका खिताब था। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ मूल्यवान खिलाड़ी इसमें कौन थे, तो अर्जुन देसवाल थे जय, जयपुर पिंक पैंथर्स के ही। नेक्स्ट है यहाँ पर आईबीए महिला विश्व कप चैंपियनशिप, ये वाली जो चैंपियनशिप हुई ये KD Jadhav indoor indoor hall New Delhi में कंडक्ट हुई थी और इसमें भारतीय मुक्केबाजों ने चार स्वर्ण पदक जीते। टूर्नामेंट में सबसे सफल टीम रही थी भारतीय टीम। और यहाँ पे देखिए इसमें कौन कौन विजेता रही थी प्रमुख, तो विजेता नीतू घंघास ये भारत की है। तो ये पूछा जा सकता है कि किससे किससे संबंधित है नीतू घंघास जो है, तो ये मुक्केबाजी से संबंधित है। इसके अलावा अड़तालीस से पचास किलोग्राम वर्ग की बात करें, ये नीतू घंघास जो है पैंतालीस से अड़तालीस किलोग्राम वर्ग में थी और अड़तालीस से पचास वाले में निखत जरीन थी और ये जीती थी, ये विजेता रही थी। और सत्तर से पचहत्तर किलो वर्ग में लवलीना बोरगोहान जीती थी। इसके अलावा यहाँ पर पचहत्तर से इक्यासी वर्ग में स्वीटी बूरा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, ये सभी जितने भी खिलाड़ी थे ये सभी मुक्केबाजी से संबंधित हैं। बिलियर्ड्स में जो विजेता हमेशा रहते हैं, दोहा में कतर में इसका आयोजन किया गया, पंकज आडवाणी भारत की तरफ से विजेता रहे थे। और महिलाओं की बात करें तो महिला स्नूकर विश्व कप का आयोजन किया गया बैंकॉक में और इसमें भारत ए की टीम विजेता रही थी और इंग्लैंड ए की टीम जो है उप विजेता रही थी। नेक्स्ट बात करते हैं महिला स्नूकर्स में, तो इसमें विजेता थी सिरिपापोर्न, ये जो भी इनका नाम है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इंडियंस इसमें कोई भी नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर पांच भारतीय क्रिकेटर को एमसीसी की आजीवन सदस्यता प्रदान की गई है। तो ये कौन कौन से पांचों क्रिकेटर हैं, इनका नाम है महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह, सुरेश रैना, मिताली राज, झूलन गोस्वामी को मेलबर्न क्रिकेट क्लब की मानद आजीवन सदस्यता प्रदान की गई है। इसके अलावा खेलो इंडिया दस कदम टूर्नामेंट आयोजित किया गया था युवा खेल मंत्र खेल और युवा मंत्रालय के द्वारा और अंतर्राष्ट्रीय इसके द्वारा जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने हेतु तो 10 से 31 मार्च 2023 के मध्य इसका आयोजन किया गया था और उद्घाटन इसका नई दिल्ली से किया गया था। लगभग पंद्रह हज़ार महिलाएं इसमें शामिल थीं, प्रतिभागी जो थी। और इसमें जो है कई सारे दस खेल खेले गए थे। इसमें खो खो, वुशु, भारोत्तोलन, तलवारबाजी, ती, तीरंदाजी, तैराकी, बास्केटबॉल, जूडो, एथलेटिक्स और योगासन। तो ये इसका आयोजन जो है उद्घाटन दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे बीबीसी इंडिया स्पोर्ट्स वुमेन पुरस्कार 2022। इसमें सर्वश्रेष्ठ भारतीय महिला खिलाड़ी कौन रही थी? तो ये मीराबाई चानू भारोत्तोलन से संबंधित है। सर्वश्रेष्ठ भारतीय महिला पैरा खिलाड़ी जो है भाविना पटेल बनी, ये पैरा टेबल टेनिस से संबंधित है। बीबीसी लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसको मिला? प्रीतम सिवाच को, हॉकी से संबंधित है। Emerging player of the year जो है नीतू घंघास मुक्केबाजी वाली, और change change maker of the year जो है लवली चौबे, रूपा रानी तिर्की, पिंकी और नैना मौनी सैकिया रिंग। नेक्स्ट है यहाँ पर हॉकी इंडिया पुरस्कार जो दिए गए, मेजर ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार किसको इससे सम्मानित किया गया? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गुरुबख्श सिंह को दिया गया है। और सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी के लिए बलबीर सिंह सीनियर पुरस्कार ये हार्दिक सिंह को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी के लिए बलबीर बलबीर सिंह सीनियर पुरस्कार सविता पूनिया को दिया गया। ये सभी हॉकी के प्लेयर हैं। नेक्स्ट बात करेंगे Jugraj Singh award of award for upcoming player of the year ये उत्तम सिंह को दिया गया। और यहाँ पर जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट है सिर्फ उतनी देख रहे हैं। फॉरवर्ड खिलाड़ी के लिए धनराज पिल्लई पुरस्कार किसको दिया गया? वंदना कटारिया को। नेक्स्ट बात करते हैं एशिया खो खो चैंपियनशिप का आयोजन हुआ, इसमें विजेता रहा भारत और उप विजेता नेपाल। और इसमें महिलाओं वाले में भी विजेता भारत, उप विजेता नेपाल। आयोजन इसका हुआ था असम में। नेक्स्ट बात करेंगे चौदहवीं एशिया एशियाई लॉन बॉल्स चैंपियनशिप, इसमें विजेता भारत रहा था। और पैंगोंग झील हाफ हाफ मैराथन का आयोजन किया गया। पैंगोंग सोल झील जो कि लेह लद्दाख में स्थित है, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे अगला जो है हैंडबॉल, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। B W F player of the year पुरस्कार ये किसको दिया गया? विक्टर एक्सेल्सन को, डेनमार्क के खिलाड़ी, और महिला में अकाने यामागुची को दिया गया है B W F player of the year का अवार्ड। नेक्स्ट है फिना विश्व तैराकी चैंपियनशिप, इस इसका आयोजन अभी मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में किया गया। इसमें पहले नंबर पर अमेरिका था, सेकंड पे ऑस्ट्रेलिया था। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर फिक्की टर्फ 2022 इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड, इसमें sports person person of the year का अवार्ड श्रेय कायदान को दिया गया, सॉफ्टबॉल से संबंधित है ये। और sports person of the year para Olympic para में ये अवनी लेखरा को दिया गया जो कि निशानेबाजी से संबंधित है। नेक्स्ट बात करेंगे second north east Olympic games ही कहाँ पे खेले गए, तो शिलोंग मेघालय में इसका आयोजन किया गया। दूसरा ये नॉर्थ ईस्ट वाला ओलंपिक था और पहला संस्करण जो है ये मणिपुर में आयोजित हुआ था 2018 में। नेक्स्ट यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा कहाँ पे इसका आयोजन किया गया, मेघालय में। अगला है, और इसमें पदक तालिका में नंबर वन पे कौन था, तो जहाँ पे पहले आयोजन हुआ था मणिपुर, वो नंबर वन पे था, सेकंड पे असम, थर्ड पे अरुणाचल प्रदेश। बैलन डी'ओर पुरस्कार ये महिलाओं में किसको दिया गया, तो ये करीम बेंजीमा को दिया गया है बैलन डी'ओर पुरस्कार, फुटबॉल का ये पुरस्कार होता है। और महिला महिलाओं में किसको दिया गया है, तो ये एलेक्सिया पुटेलास को दिया गया है। और क्लब ऑफ द ईयर इसमें कौन रहा था, तो मैनचेस्टर सिटी क्लब जो है इसमें क्लब ऑफ द ईयर रहा था। अगला है यहाँ पर अब ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पुरुष एकल का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन अभी सबसे पहले होता है, मतलब पूरे साल में चार ओपन होते हैं, सबसे पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फिर फ्रेंच, फिर विंबलडन, फिर यूएस ओपन। यही वाला अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नोवाक जोकोविच जो है सर्बिया के खिलाड़ी हैं, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन इन्होंने जीता है और हराया किसको है, तो स्टे-, स्टेफानोस सित्सिपास को हराया, जो कि यूनान के खिलाड़ी हैं। यहाँ पे दोनों के नाम याद रखने हैं और दोनों का कंट्री भी याद रखना है। महिलाओं की बात करें तो एरिना साबालेंका जो कि बेलारूस की हैं, ये विजेता रही थी और उप विजेता रही थी एलेना रिबाकिना, ये कजाकिस्तान की हैं। दोनों का कंट्री और दोनों का नाम यहाँ पर याद रखना है। एलेना साबालेंका विजेता बेलारूस की, एलेना रिबाकिना जो है कजाकिस्तान की उप विजेता। और यहाँ पर फ्रेंच ओपन भी देख लीजिए, राफेल नडाल विजेता थे स्पेन के, कैस्पर रूड जो है नॉर्वे के विजेता थे, उप विजेता थे कैस्पर रूड। नेक्स्ट है यहाँ पर महिलाओं में फ्रेंच ओपन में इगा स्विटेक जो है पोलैंड की, ये विजेता रही और कोको गॉफ जो है अमेरिका की, ये उप विजेता रही थी फ्रेंच ओपन में। तो ये दोनों जरूर याद रखना है, ये दोनों अगर आपको याद रहे ना रहे तो। यहाँ पर विम्बलडन का भी देख लीजिए, विजेता नोवाक जोकोविच और यूएस ओपन में अल-, कार्लोस अल्कराज थे। और महिलाओं की बात करें तो विम्बलडन में एलेना रिबाकिना थी और यूएस ओपन में इगा स्विटेक थी। नेक्स्ट बात करते हैं, और यहाँ पे एक चीज़ और देखना है, मिश्रित युगल, बाकी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये पे मिश्रित युगल विजेता, ये वाला जो है मिश्रित युगल विजेता में लुइसा स्टेफनी और राफेल मोटो-, मोंटोस जो हैं, ये दोनों ब्राज़ील के हैं, ये मिश्रित युगल में विजेता रहे थे। और उप विजेता इसमें कौन रहे थे, तो सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना की जो जोड़ी थी भारत से संबंधित है, ये उप विजेता रहे थे। तो ये अभी की बात है, कौन सा ओपन था, ऑस्ट्रेलियन ओपन में जो मिश्रित युगल हुआ था उसमें उप विजेता रही थी सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना की टीम। और लुइसा स्टेफनी और राफेल मोटोस ने इनको हराया था, ब्राज़ील के दोनों हैं। और इसी के बाद से सानिया मिर्जा ने संन्यास भी ले लिया है। नेक्स्ट बात करते हैं नोवाक जोकोविच जो हैं, ये जो इनका ऑस्ट्रेलियन ओपन था, ये दसवीं बार इन्होंने ऑस्ट्रे-, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था। और इसी के साथ ये जो नोवाक जोकोविच है, इन्होंने राफेल नडाल की एकदम बराबरी कर ली है, बाईस बाईस रिकॉर्ड हो गए हैं, बाईस बाईस ग्रैंड स्लैम दोनों के पास हो गए हैं। सानिया मिर्जा ने यहीं पर अपने जो संन्यास की घोषणा कर दी है। तो बस इतनी चीज़ें स्पोर्ट्स से इंपॉर्टेंट थी, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो है। अब यहाँ पे पुस्तकें देखनी है, पुस्तकें आज नहीं हो पाएंगी ये। तो वीडियो पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सभी नोट्स वगैरह के लिए जितने भी टेस्ट हैं लास्ट टाइम के लिए जो हथियार के रूप में काम करेंगे उसको ज्वाइन करने के लिए जितने भी नोट्स हैं एक ही ग्रुप में इस नंबर पर WhatsApp करके ग्रुप की डिटेल्स ले सकते हैं, उसको पढ़कर ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.